Hello everyone, welcome back Fashion Fire. इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं कुर्ती के बहुत ही प्यारे प्यारे और स्टाइलिश डिज़ाइन। अगर आप भी कुर्ती के डिज़ाइन देखना चाहती हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें, क्योंकि इस वीडियो में आपको कुर्ती के कुछ स्पेशल और स्टाइलिश डिज़ाइन देखने को मिल रहे हैं। वैसे तो कुर्ती का फैशन सदाबहार है, लेकिन आज के टाइम में मीशो वाली कुर्ती सबसे ज़्यादा ट्रेंड में चल रही है और इसीलिए हमने आपको कुर्ती के कुछ ऐसे डिज़ाइन दिखाए हैं जो मीशो पर भी ट्रेंडिंग में चल रहे हैं। तो अगर आप मीशो वाली कुर्ती देखना चाहती हैं या फिर आप कुर्ती के कुछ अलग और यूनिक डिज़ाइन देखना चाहती हैं तो प्लीज़ इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। जब भी कहीं शादी या पार्टी में जाने की बात आती है तो हम सबसे पहले यही सोचते हैं कि अब की बार शादी या पार्टी में हमें क्या वेयर करना चाहिए। तो अगर आप भी कुछ ऐसा सोच रही हैं, यानी शादी में जाने से पहले या पार्टी में जाने से पहले आप ड्रेस को लेकर कंफ्यूज हैं, तो आप इस वीडियो से आइडिया ले सकती हैं। वैसे तो शादी और पार्टियों के लिए हमने अलग से भी कई वीडियो बनाए हैं, यानी शादी और पार्टी की ड्रेस के ऊपर कुछ स्पेशल और स्टाइलिश डिज़ाइन आपको दिखाए हैं। अगर आप उन वीडियोस को देखना चाहती हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद आप हमारे चैनल पर जाकर उन वीडियोस को भी देख सकती हैं। लेकिन कुर्ती भी शादी और पार्टियों में बहुत ज़्यादा पहनी जाती है, तो अगर आप भी शादी, पार्टी, मीटिंग, ऑफिस या कहीं पर भी कुर्ती पहनना चाहती हैं, लेकिन डिज़ाइन को लेकर कंफ्यूज थी कि किस तरह का डिज़ाइन आपको सेलेक्ट करना चाहिए, तो आपकी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हम इस वीडियो में आपके लिए 40 प्लस डिज़ाइन लेकर आए हैं जो बहुत ही यूनिक और स्पेशल हैं। इन डिज़ाइन में से जो भी डिज़ाइन आपको पसंद आए आप अपने लिए बनवा सकती हैं। लेकिन अगर आप डेली में पहनने के लिए यानी डेली वेयर के लिए कुर्ती या फिर कुछ ऐसी ड्रेस देख रही हैं जिनको पहनने के बाद आप कंफर्टेबल फील कर सकें, तो भी मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप कुर्ती सेलेक्ट कर सकती हैं। लेकिन कुर्ती में भी आपको दुनिया भर के डिजाइन मिल जाएंगे, इसलिए आप कंफ्यूज हो जाएंगी कि आपको कुर्ती का कौन सा डिजाइन सेलेक्ट करना चाहिए, और उसी कंफ्यूजन को दूर करने के लिए हमने आपको ये वीडियो बनाकर दिया है। आप इस वीडियो से आइडिया ले सकती हैं कि आपको किस तरह का डिजाइन अपने लिए सेलेक्ट करना चाहिए। बस अगर आप कुर्ती बना रही हैं तो मैं आपको एक दो छोटी सी टिप्स बता देता हूं जो आपके बहुत काम आ सकती हैं। यानी आपको माहौल और मौसम इन दोनों चीजों को ध्यान में रखते हुए अपनी कुर्ती के डिजाइन को सेलेक्ट करना है या बनवाना है। कुर्ती बनाने की सोच रही हैं तो आपको कुछ ऐसा डिजाइन बनाना चाहिए जिसमें आप बिल्कुल गर्मी महसूस ना कर सकें, यानी आपको कंफर्टेबल बहुत ज्यादा फील हो और आप अच्छी भी लगें।